सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
Welcome friends, सो स्वागतम दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम एक एसिड न्यूट्रलाइजिंग साइरप के बारे में जानेंगे जिसका प्रयोग उस समय लिया जाता है जब दूसरे अदर एंटासिड है उसका ज़्यादा फायदा मरीज को नहीं होता है। और उस सिरप की सबसे ज़्यादा जो पॉपुलर ब्रांड नेम है वह है mucaine gel syrup. इस नाम के अलावा ये मेग्लिकेन syrup, Azomag O syrup, Oxecaine syrup, Licain L A syrup और एसीकेन जेल साइरप के नाम से मिल जाती है। और इन सभी दवाओं के बारे में ही इस एक वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल बताऊंगा, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखें। साथ ही मेरे चैनल पर पहली बार हैं, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका होस्ट mohit dadhich, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया देखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। वीडियो में सबसे पहले इस सिरप की कॉम्पोजिशन को जान लेते हैं, कौन कौन सी दवाएं इस सिरप में मिलाई गई होती। जो मुख्य रूप से दवाई मिलाई जाती है वो तीन दवाइयां हैं, जिसमें ऑक्सेटाकेन, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड तथा मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, जिसे मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड भी कहते हैं, ये सभी मिलाई जाते हैं। इसमें जो ऑक्सेटाकेन है ये लोकल एनेस्थेटिक एजेंट है जो स्टोमक की इनर लेयर को सुन कर देता है, जिससे कि पेट में दर्द, इरिटेशन तथा जलन को कम किया जा सके। इसके अलावा जो एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड है ये एंटासिड की तरह कार्य करता है, जो पेट में एसिड को न्यूट्रलाइज करता है। और जो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया ये ऑस्मोटिक लेक्सेटिव है, जो इंटेस्टाइन में पानी को खींचता है और जो खाना पड़ा है इसको आगे जल्दी से पुश करता है। साथ ही ये एंटासिड के रूप में भी कार्य करता है, जो एसिड को न्यूट्रलाइज करता है। इस तरह से ये तीनों दवाइयाँ मिलकर कार्य करती है और बीमारी को ठीक करने का काम करती है। अगर इन तीनों ही कॉम्पोजिशन की स्ट्रेंथ की बात करें तो इन दवाओं में जो ऑक्सेटाकेन है 10 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड 0.291 ग्राम की स्ट्रेंथ में तथा मिल्क ऑफ मैग्नीशिया अंठानवे मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में मिलाई जाता है। और ये सभी स्ट्रेंथ प्रति 5 एम एल है। और यह सिरप किस किस नाम से मिल सकती है इसको हम वीडियो की शुरुआत में जान ही चुके हैं और स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं। यदि इन साइरप के सभी साइरप के प्राइस की बात करें कितने कितनों मिल जाती है, तो इसमें दो अलग अलग पैकेजिंग आती है, 170 एम एल तथा 200 एम एल। जो 170 एम एल की पैकेजिंग है वो आपको 100 रुपये से लगाकर साठ, एक सौ साठ रुपये की एम आर पी में तथा जो 200 एम एल की पैकिंग है लगभग एक सौ अस्सी रुपये से 200 रुपये की एम आर पी मिल जाती है। जो भी आपको चाहिए, जो सस्ती मिले उसे आप ले सकते हैं। अब वीडियो में आगे इसकी यूजेस को जान लेते हैं, किन किन स्थितियों में इसका प्रयोग लिया जाता है। जैसा कि एसिड न्यूट्रलाइजिंग दवा है, एसिड को न्यूट्रलाइज करती है, तो पेट में बनने वाले एक्स्ट्रा एसिड सेक्रेशन को यह ठीक करने का कार्य करती है। यदि किसी व्यक्ति के पेट में एक्स्ट्रा एसिड सेक्रेशन होगा तो उसके पेट में दर्द रहना, जलन रहना, साथ ही इरिटेशन होना, आहर नाल में जलन होना, गले में खारापन लगना, गले में खाया हुआ खाना वापस आ जाना, खट्टी डकारें आना, इस तरह की समस्या होती है। तो इन समस्याओं को ठीक करने के लिए ये सिरप का प्रयोग लिया जाता है। और यह समस्याएं ज़्यादातर स्पाइसी फूड खाने पर, ज़्यादा लंबे समय तक पेट खाली रहने पर या ज़्यादा अल्कोहल लेने पर और कभी-कभार किसी दवा का साइड इफेक्ट होने के कारण भी होता है। जब यह सभी समस्या हो, एक्स्ट्रा एसिड बन जाए, आप कोई प्रॉब्लम का सामना कर रहे हो, तो ये सिरप अगर ली जाए तो बहुत अच्छा फ़ायदा हो जाता है। साथ ही यदि ये जो समस्या है लंबे समय तक किसी पेशेंट को रह रही है, कोई प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं ले रहा हो, तो वो पेप्टिक अल्सर में कन्वर्ट हो जाती है, पेट में छाले हो जाते हैं, जिससे कि व्यक्ति को पेट में दर्द होना, इरिटेशन होना, स्टूल के साथ ब्लीडिंग होना, इस तरह की समस्या आती है। और उस समय भी एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए दवा दी जाती है और पेप्टिक अल्सर के प्रिवेंशन में भी यह दवा दी जाती है। ओवरऑल पेट के एक्स्ट्रा एसिड सेक्रीशन को न्यूट्रलाइज करने के लिए यह दवा मरीज को दी जाती है। इसके यूजेस को जानने के बाद जान लेते हैं कितनी मात्रा में ये मरीज को दी जानी चाहिए, इसकी डोज क्या होती है। जो एडल्ट के लिए डोज है सामान्य रूप से 10 एम एल सुबह तथा शाम दिन में दो बार दी जाती है और ज़्यादा आवश्यकता होने पर दिन में तीन बार या चार बार भी दी जा सकती है। और कोई पेशेंट को ज़्यादा सीवियर प्रॉब्लम है तो उसे एक बार तो 20 एम एल सायरप दी जाएगी, उसके बाद 15 एम एल दिन में दो या तीन बार दी जाएगी। और इसकी जो विस्कोसिटी है काफ़ी ज़्यादा होती है, गाढ़ी सायरप होती है। कोई कोई पेशेंट इस गाढ़ेपन के कारण पी नहीं सकते तो वो पानी में डाइल्यूट करके इसे पी सकते हैं। यहाँ पर एक बात ध्यान रखें, जब इसकी आप ज़्यादा वॉल्यूम लेते हैं, ज़्यादा मात्रा लेते हैं, तो उस समय हो सकता है आपको लूज मोशन की शिकायत हो, तो उससे घबराएं नहीं, क्योंकि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है तो स्टूल को फास्ट करता है, जल्दी पास करता है। जब सिरप लेना बंद कर देंगे, इसकी जो डोज है कम कर देंगे, तो यह समस्या आपको ठीक हो जाएगी। इस सायरप को बच्चों में, बड़ों में, बुजुर्गों में, सभी में दिया जा सकता है। साथ ही यदि कोई प्रेग्नेंट वुमन या लैक्टेशन मदर है उनमें भी दिया जा सकता है, बिल्कुल सेफ है, कोई समस्या नहीं करती। और ड्यूरेशन की अगर बात करें तो इसको ज़्यादातर जब आवश्यकता हो उस समय एक बार लिया जाता है और कई बार तीन दिन या पाँच दिन या कभी कभार सात दिन भी इसे दिया जा सकता है, पेशेंट की नीड के अकॉर्डिंग दिया जाता है। तो इस तरह से इस सायरप को लिया जाता है। अब वीडियो के लास्ट में इसके साइड इफेक्ट को जान लेते हैं। यदि किसी व्यक्ति को इसके साइड इफेक्ट होते हैं तो वो क्या-क्या हो सकते हैं। जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को कॉन्स्टिपेशन, कब्ज हो सकती है या दस्त लग सकती है। इसके अलावा पेट में इरिटेशन हो सकता है, बहुत ज़्यादा पेशाब लग सकती है या बहुत ज़्यादा प्यास लग सकती है। इस तरह की समस्याएं साइड इफेक्ट रूप में देखी गई है। हालांकि साइड इफेक्ट नहीं होते, फिर भी यदि ये या इसके अलावा कोई दूसरे साइड इफेक्ट हो तो तुरंत ही इस सायरप को लेना बंद करें, अपने डॉक्टर से मिल लें, जिससे किसी अन्य प्रकार की सायरप आपको दी जा सके। और यह syrup as a O T C product आप मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हैं, आपको भी डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन की आवश्यकता नहीं है। तो दोस्तों ये पूरी जानकारी मैंने एंटासिड सायरप जो mucaine gel के नाम से फेमस है उसके बारे में बताइए। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा और यदि वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और की भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए बटन को दबाकर जो उसे सब्सक्राइब कर दे, जो आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मेरे सभी वीडियो आप मुफ्त में देख सकें। आप तो अपने दोस्त mohit dadhich के साथ देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine uses.